Hello everyone, welcome to royal study. Friends, आज के इस वीडियो में हम science के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जी हाँ, VYAPAM वाले science का आज वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और अठारहवां पार्ट ही हमारा रहेगा। सत्रह पार्ट तक हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। यदि आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखे तो आई बटन और डिस्क्रिप्शन दोनों जगह उसके लिंक है, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। यहाँ पे हम देखिए एसआई और कांस्टेबल दोनों के एग्जाम के लिए science के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें आपको बहुत ही आईएमपी जो क्वेश्चन है वो मिलने वाले हैं, ताकि आपके एग्जाम में जो कि वो क्वेश्चन अगर आ जाए तो बिल्कुल आप उनको हंड्रेड परसेंट सही करके आएँ। और उसके बाद में मैं उससे पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। यदि आप MP police, एसआई और कांस्टेबल दोनों की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे देखिए आपको टेस्ट सीरीज़ मिल जाएगी। बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज़ यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही है सब इंस्पेक्टर कांस्टेबल की एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे देखिए Pariksha ऐप जो कि आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पे, यहाँ पे इसको गूगल प्ले स्टोर पे जाके डाउनलोड कर लीजिए, फिर डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे रखी है, वहाँ पे जाके भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ से आप अगर आप हमारे कूपन कोड यूज करते हैं R O Y J G O V four zero, तो आपको पूरा चालीस परसेंट का वहाँ पे डिस्काउंट अभी मिल रहा है। तो यहाँ से आप ये जो टेस्ट सीरीज़ है एसआई और कांस्टेबल दोनों की, ये परचेस कर सकते हैं। अगर आप परचेस करेंगे तो आपकी तैयारी और अच्छी हो पाएगी और आपको पूरा एनालिसिस भी पता चल जाएगा आपका कि आपको कितनी मेहनत और इसमें करनी है। तो उस हिसाब से आप इसको लगा लीजिए, टेस्ट सीरीज़ को परचेस कर सकते हैं, क्योंकि अभी चालीस परसेंट का पूरा इस पर डिस्काउंट चल रहा है। तो फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि यहाँ मिलेंगे आपको स्टडी से रिलेटेड ऐसे ही ढेर सारे वीडियो। तो चलिए देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं। जी, हमने पार्ट सत्रह में आपको एक क्वेश्चन दिया था कि मानव में भोजन का पाचन कहाँ से शुरू होता है। तो मानव में जो भोजन का पाचन शुरू होता है वो मुख से होता है। कहाँ से? मुंह से जो कि शुरू होता है भोजन का पाचन मानव में। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट ऑप्शन राइट है, जैसा कि आपको पता चलेगा। है फ्रेंड्स, जल्दी से वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि लाइक करेंगे तो मोटिवेशन मिलेगा। अपने दोस्तों के साथ शेयर और करिए ताकि हमें और मोटिवेशन मिले। तो चलिए हम आज का क्वेश्चन देख लेते हैं कौन सा क्वेश्चन आपके लिए लेके आए। तो मानव शरीर में छोटी आंत का कार्य होता है। तो छोटी आंत का, का क्या कार्य होता है मानव के शरीर में? तो यहाँ पे देखिए आपको चार ऑप्शन यहाँ पे मिले हैं। फर्स्ट है भोजन जो कि ग्रहण का, और सेकंड ऑप्शन है अवशिष्ट पदार्थ के निष्कासित, थर्ड ऑप्शन है भोजन का पाचन, और फोर्थ ऑप्शन है आपका जल तथा अन्य पदार्थ का पाचन। तो मानव शरीर में जो छोटी आंत का जो कार्य है वो चार ऑप्शन आपको मिले। इनमें से राइट कमेंट कौन सा है वो करके बताना है जल्दी से कि कौन सा जो कोई इसका राइट आंसर है, तो वो कमेंट करके जल्दी से बताइए। जी चलिए हम अगले क्वेश्चनों की ओर बढ़ते हैं आज के। जब प्रकाश की किरण समतल दर्पण पर सामान्य रूप से आपतित होती है तो प्रकाश की किरण क्या कैसी स्थिति उसकी रहती है ये आपको बताना है। तो उसी रेखा में जो कि परावर्तित हो जाएगी, राइट आंसर रहेगा। जब प्रकाश की किरण समतल दर्पण पर सामान्य रूप से आपतित होती है तो उसी रेखा में जो कि परावर्तित हो जाएगी। यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर वन। जी फर्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्न में से कौन सा पेट्रोलियम के आंशिक आसवा जो कि आवसन द्वारा प्राप्त नहीं होता है? तो इसमें से जो कोयला गैस होती है, कोल गैस जो होती है, वो पेट्रोलियम के आंशिक आवसन जो कि आसवन पर द्वारा प्राप्त नहीं होती है। तो यहाँ पर कोल गैस बिल्कुल आपका राइट आंसर रहेगा, कोयला गैस।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बाहरी झिल्ली, भीतरी झिल्ली और क्रिस्टेड मैट्रिक्स इत्यादि किस कोशिकांग के भाग है? तो ये सब जो भाग है वो माइटोकॉन्ड्रिया के भाग है। किसके? माइटोकॉन्ड्रिया के ये सब भाग है, भीतरी झिल्ली, बाहरी झिल्ली और क्रिस्टेड मैट्रिक्स जो माइटोकॉन्ड्रिया जो कोशिकांग है इसके जो सभी भाग है। चलिए आगे बढ़ते हैं। काष्ठी पौधों जो काष्ठी पौधों का सबसे बाह्य आवरण निम्न से बना होता है। तो जो काष्ठी पौधे होते हैं, ओके, तो इनका जो बाहरी आवरण बना होता है वो बना होता है मृग काग कोशिकाओं का बना होता है। ओके, डीड को सेल्स का बना होता है, मृग काग कोशिकाओं का बना होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से बिल्कुल आपका राइट हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। पृथ्वी के समस्त पारिस्थितिकी तंत्र एक साथ मिलकर क्या कहलाते हैं? तो ये सब जो कहलाते हैं बायो कम्युनिटी कहलाते हैं, जैव समुदाय इनको बोला जाता है एक साथ मिलकर। पृथ्वी के समस्त जो पारिस्थितिक तंत्र है एक साथ मिलकर इनको जैव समुदाय या बायो कम्युनिटी बोला जाता है। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन भी राइट हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सूर्य पूर्व में उगता है और पश्चिम में अस्त होता है। इसका अर्थ है कि उत्तरी ध्रुव से देखने पर पृथ्वी निम्नानुसार घूर्णन जो कि घूर्णन करती है। तो ये जो घूर्णन करती है पृथ्वी पश्चिमी, अगर उत्तरी ध्रुव से देखा जाए तो पृथ्वी जो घूर्णन करती है वो पश्चिम से पूर्व वामाव्रत दिशा में करती है। तो यहाँ पे आपका west west in the anti clockwise direction, तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भोजन की आवश्यकता रिक्त स्थान होती है। तो भोजन की जो आवश्यकता है वो किन किन को होती है? तो यहाँ पर देखिए आपको केवल शरीर की वृद्धि और विकास के लिए, केवल नई कोशिका ऊतकों की मरम्मत एवं निर्माण के लिए और केवल आवश्यक ऊर्जा प्राप्त करने के लिए। तो भोजन की जो आवश्यकता होती है उपरोक्त सभी के लिए होती है। ये सभी काम जो है उसके लिए, सभी काम जो इसकी जो आ, सभी काम को करने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है। तो उपरोक्त सभी बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जी, निम्न में से कौन सा रिक्तिका का कार्य नहीं होता है? तो रिक्तिका का जो कार्य नहीं है इनमें से जो संचलन जो कि चलन जो होता है, चलन जो होता है, लोकोमोशन जो होता है वो इसका कार्य नहीं है रिक्तिका का। तो यहाँ पे आप ये वेक्लियस जिसको बोला जाता है वेक्लियस, तो यहाँ पे इसका कार्य नहीं है चलन, और यहाँ पे आपको ये याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को। जब साइकिल की ट्यूब में वायु भर जाती है तो वह फूल जाता है, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि तो जब साइकिल का जो ट्यूब होता है उसमें वायु भर जाती है वो इसलिए होता है क्योंकि वो जो वायु है उस पर दबाव डालती है, वायु दबाव डालती है इसलिए वो फूल जाता है। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट जो कि सेकंड ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, क्योंकि वायु जब दबाव डालेगी तो वो साइकिल का ट्यूब है फूल जाता है, तो इसलिए यहाँ पर सेकंड ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। परंपरागत बल्बों के स्थान पर एलईडी बल्ब प्रयुक्त हो रहे हैं क्योंकि, तो ये एलईडी यूज क्यों किए जा रहे हैं अधिक मात्रा में? तो ये कम बिजली जो कि का उपभोग करते हैं, कम मात्रा में बिजली का उपभोग करते हैं, इसलिए इनका यूज किया जा रहा है। ओके, तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है, कम बिजली का उपयोग कर उपभोग उपभोग करते हैं एलईडी जो बल्ब होते हैं वो। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मृदा को शिथिलन और परिवर्तन की प्रक्रिया है। तो निर्दा जो मृदा है इसमें जो जोतना और जुताई जो है, टेलिंग और प्लगिंग जो होता है उसके द्वारा जोतना और जुताई के द्वारा जो कि मृदा को शिथिलन और परिवर्तन जो कि प्रक्रिया है। तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाता है। नेक्स्ट, पत्ती के अधिचर्म छिलके का अस्थायी आरोपण जो कि सूक्ष्मदर्शी से में गुलाबी लाल दिखता है, तो क्या कहा जाता है इसको? तो ये जो होता है वो आपका सेप्रेनिन में अभिरंजित तथा ग्लिसरीन में आरूढ़ जो कि होता है। तो यहाँ पे आपका सेकेंड ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जीवाणु सबसे छोटी कोशिका है तो सबसे बड़ी कोशिका, जी जैसे कि आपको समझना है कि जीवाणु जो सबसे छोटी कोशिका होती है जीवाणु, और यहाँ पे देखा दे रखा है रिक्त स्थान सबसे बड़ी कोशिका, तो सबसे बड़ी कोशिका जो होती है वो शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है। तो यहाँ पे ऑस्ट्रिच एग जो होता है उसके सबसे बड़ी जो कि कोशिका होती है, लार्जेस्ट जो सेल होती है वो शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट, पात्र की दीवारों पर गैसें दबाव क्यों डालती है? तो गैसें जो दबाव डालती है वो क्योंकि गैस अणु उच्च चाल में निरंतर गति में होते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो कि गैस के जो अणु होते हैं उच्च चाल में निरंतर गति में होते हैं, इसलिए वो दबाव डालते हैं पात्र की दीवारों पर। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा आपका। जी नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक वस्तु फर पर फर्श पर विराम अवस्था में है, उस वस्तु को स्थानांतरित करने के लिए एक बल्ब प्रयुक्त किया जाता है। इस क्षण में कौन सा घर्षण बल जो कि क्रिया के अंतर्गत आएगा? तो स्थैतिक जो स्टैटिक जो फ्रैक्शन होता है स्थैतिक, वो इसमें यूज आएगा। जी क्रिया में जो यूज आएगा स्थैतिक घर्षण आएगा। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर बिल्कुल ये हो जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जी यहाँ पे देखिए आपको क्वेश्चन दिख रहा है F E plus C S जो कि एच सी एल अभिक्रिया कर रहा है question mark plus H two. तो यहाँ पे इसका जो क्वेश्चन मार्क का राइट आंसर रहेगा वो रहेगा फेरस, फेरस क्लोराइड। जी हाँ, फेरस जो क्लोराइड है यहाँ पे इसका, इसकी जगह ये आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से क्या एक प्राकृतिक चुंबक है? तो प्राकृतिक चुंबक देखिए जो लोड स्टोन है जो होता है वो प्राकृतिक चुंबक है, नेचुरल मैग्नेट उसको बोला जाता है चुंबक पत्थर को। तो यहाँ पे प्राकृतिक चुंबक हो जाएगा चुंबक पत्थर, थर्ड ऑप्शन बिल्कुल राइट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दृष्टिपटल में जो कि रेटिना जिसको बोला जाता है में प्रतिबिंब की एक छाप बनी रहती है। तो ये जो छाप कब तक बनी रहती है? तो एक सेकंड का एक बटा सोलह भाग के लिए ये बनी रहती है। एक सेकंड के एक बटा सोलह भाग तक ये बनी रहती है, जो कि जो छाप बनी रहती है प्रतिबिंब जो बन, इमेज जो बनी रहती है रेटिना पर वो बनी रहती है एक सेकंड के एक बटा सोलह भाग तक। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा घटक फ्लोएम से संबंधित नहीं है? तो इसमें से देखिए जो ट्रेकिड है वो फ्लोएम से संबंधित नहीं है। कौन सा ट्रेकिड जो है वो फ्लोएम से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पर डायरेक्टली आपका आंसर निकल के आ गया है। चलिए नेक्स्ट, निम्न में से किस रोग में एंटीबायोटिक का उपयोग करने की आवश्यकता नहीं होती है? तो एंटीबायोटिक का जो यूज़ नहीं किया जाता है वो मलेरिया जो रोग होता है उसमें किसी भी प्रकार की एंटीबायोटिक का यूज़ नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर मलेरिया बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। जी नेक्स्ट अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्न में से किस पशु को एविज वर्ग के अंतर्गत समूहित नहीं किया जा सकता है? तो एविज जो वर्ग है उसके अंतर्गत जो चमगादड़ होते हैं उनको सम्मिलित नहीं किया जाता है, बेड जो होते हैं उनको सम्मिलित नहीं किया जाता है चमगादड़ को, किससे? एविज वर्ग के अंतर्गत। तो यहाँ पर आपका ये राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। निम्न में से कोशिका की स्थिति का चयन करें। तो जो यहाँ पे देखिए कोशिका की स्थिति का चयन करें, कौन सी इसमें कोशिका होती है? अणु, अंग, परमाणु, एटम। तो यहाँ पे देखिए ब्लीडिंग जो होता है, जो कि बिल्डिंग ब्लॉक जो होता है, रचक खंड जिसको बोला जाता है। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि कोशिका की स्थिति का चयन है। चलिए आगे अगला क्वेश्चन, ग्राम पक्षियों कंट्री बर्ड का पालन पोषण एवं प्रजनन क्या कहलाता है? तो ग्राम में जो पक्षी है, कंट्री बर्ड जो बोला जाता है, उनको, उनका जो प्रजनन होता है, पालन पोषण, उसको हम बोलते हैं मुर्गी पालन। जी हाँ, मुर्गी पालन, पलेट्री जो कि पलेट्री फार्मिंग जिसको बोला जाता है, मुर्गी पालन, यहाँ पे आपको ये याद रखना है। निम्न में से कौन वायुमंडलीय ओजोन परत को नुकसान पहुंचाता है? तो जो वायुमंडलीय जो ओजोन परत है इसको नुकसान पहुंचाता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन सी एफ सी, जो कि इसके कारण ओजोन परत को नुकसान पहुंचता है। तो यहाँ पे आपका C F C first option बिल्कुल राइट आंसर है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। नेक्स्ट, छाती गुहा के आसपास की कंकाल संरचना को क्या कहा जाता है? तो छाती गुहा की जो कंकाल संरचना है आसपास की, उसको पसली पिंजर या रीव रिब केज भी बोला जाता है। तो पसली पिंजर आपको बिल्कुल याद रखना है इसको। कंकाल को जो बोला जाता है, कंकाल संरचना को छाती गुहा के आसपास की को पसली पिंजर बोला जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सामान्य मानव कान इतनी सीमा तक की ध्वनि सहन कर सकता है। तो सामान्य मानव का जो कान होता है कितनी सीमा तक की ध्वनि सहन कर सकता है? अस्सी डेसिबल यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अस्सी डेसिबल की ध्वनि तक यह सहन कर सकता है सामान्य मानव का कान। नेक्स्ट, उस खाद्य सामग्री को पहचाने जो किण्वन के परिणाम स्वरूप नहीं बनती है। तो जो चावल जो पकते हैं, जो कुकिंग और फ्राइज जो होते हैं, चावल पकाना, ये जो है खाद्य सामग्री है जो किण्वन के परिणाम स्वरूप नहीं बनती है। तो यहाँ पे आपका सेकंड आंसर राइट हो जाता है। पौधा जिसमें गुणसूत्रों के बहुसमुच्चय होते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो उसे बहुगुणित कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बहुगुणित उसको बोला जाता है। पौधे जिसमें गुणसूत्रों के बहुसमुच्चय होते हैं उसे बहुगुणित बोला जाता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, हमें जैव विविधता को संरक्षित करने की ज़रूरत होती है क्योंकि यहाँ क्या होता है, तो यहाँ पे देखिए वनों को रिजर्व बनाए रखता है, तो यहाँ पे इसलिए इनको जो कि संरक्षित किया जाना जाने की ज़रूरत होती है। जी। तो यहाँ पे देखिए कुछ क्वेश्चन लिए गए थे science के जो आपकी एग्जाम के लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड है, बहुत बार रिवीज जो कि रिपीट भी हो चुके हैं ये क्वेश्चन मोस्ट एक्सपेक्टेड है। इसके साथ में यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो ज़्यादा से लाइक कर दीजिए, शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर करें। चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि यहाँ मिलेंगे आपको स्टडी से रिलेटेड ऐसे ढेर सारे वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।